असलाम लेकुम क्लास, hope you are all fine and doing your work पिटा प्लीज टेक आउट यर मैथ्स बुक लेसन नमबर, यूनिट नमबर 7 है आपका डिवीजन आज हम इसकी करेंगे एक्सेसाइज नमबर 7 ओके, लिसन टू मी बेरी कियरपुली एक question is 15 divided by 3 ठीक है, आपके पास एक नीचे नमबर लाइन दी गई है उसमें आपके पास 0 से 20 तक के नमबर जो हैं वो लिखे हुए हैं अब उन्होंने कहा है कि 15 divided by 3 इट मिन्स के आपने 3 3 नमबर के जिससे भी आपने डिवाइड करना है उतने नमबर की आपने जम्प करनी है उस नमबर तक जब तक के वो हमारे पास given number ना आ जाया जैसे 15 है given number वो ना आ जाया तो मैंने 0 से start किया 3, 3 के बाद 6, 6 के बाद 9, 9 के बाद 12, 12 के बाद 15 देखे हमारे पास वो नमबर आ गया है अब उसके बाद आप अपनी jumps को count करें कि आपने कितनी jumps की थी 1, 2, 3, 4, 5 तो आपका answer क्या उपर आ गया 5 इसको आप table भी पढ़ सकते हैं कि 3, 5, 0, 15 ठीक है लेकिन चुँके हमने इसको help करना है with the help of number line B पे आ जाया 12 divided by 3 यानि आपने 3 का table पढ़ना है उस वहां तक jump करनी है जहां तक 12 ना आ जाया 3, 6, 9 and 12 तो कितनी jumps होगी 1, 2, 3, 4 sorry your answer is 4 next bit आ गया 18 divided by 6 it means कि आपने 6 की jump करनी है 6 फिर आगे से 12, 12 के बाद 18 ठीक है तो कितनी jumps होगे 3 jumps होगे and the answer is 3 number D 16 divided by 4 तो 4 की jump की 4, 8, 12, 16 तो how many jumps? 4 4 4s are 16 20 divided by 5 it means कि आपने 5 की jump करनी है 5 फिर उसके बाद 10 10 के बाद 15, 15 के बाद 20 तो यह कितने jumps होगे 4 jumps होगे your answer is 4 21 divided by 7 तो अब आपने 7 की jump की 7 7, 7, 2 is a 14, 7, 3 is a 21 तो 3 jumps आगे it means कि your answer is 3 next is 20 divided by 4 4 की jump करें 4, 8, 12, 16 और 20 और jump आपके होगे 5 ठीक है? तेंक यो सो मुच लाफ पेस बड़िए